तो आप ये देख रहे हैं कि सर साइन थीटा बराबर अगर चार बटे पांच है तो सबसे पहले आपने क्या बनाना है, एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है। साइन साइन थीटा बराबर क्या होता है, आपने देखा होगा लाल बटे कक्का होता है, जिसमें लंब बटे कर्ण आपको पता है, आधार बटे कर्ण आपको निकालना है। तो लंब बटे कर्ण आपको पता है, आधार ये हो जाएगा तीन चार पांच, तो आधार बटे कर्ण यही कॉस थीटा है। आप केवल कॉस थीटा ही नहीं, अगर मैं पूछूं आपसे कॉसेक थीटा तो कॉसेक थीटा क्या होगा, पांच बटे चार। अगर मैं पूछूं टेन थीटा तो टेन थीटा होगा चार बटे तीन। अगर मैं पूछूं कॉट थीटा तो कॉट थीटा होगा तीन बटे चार। अगर मैं पूछूं सेक थीटा तो सेक थीटा होगा पांच बटे तीन। तो ये सब आपको आना चाहिए। इस तरह का क्वेश्चन एक पेपर में देखने को जरूर मिलने वाला है। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, मजा आ जाएगा आज मैं बता रहा हूं आपको, बढ़िया तरीके से फोड़ना शुरू करते रहिए। टेन थीटा बराबर दो बटे तीन है तो ये क्या होगा सर बताओ। तो सर ऐसा क्वेश्चन अगर पेपर में आ गया तो कैसे करेंगे, बहुत सिंपल तरीका है। टेन थीटा को आप लिख सकते हैं sine theta upon cos theta, वो बराबर आपके दो बटे तीन के है। तो साइन थीटा को दो रख दो और कॉस थीटा को तीन रख दो, लेकिन ये तभी रख पाओगे जब कोई कांस्टेंट यहां ना हो, नहीं है तो रख सकते हो, ठीक है। तो पंद्रह चौके साठ और तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, और ये हो जाएगा कितना, पांच चौके बीस प्लस नौ तिया सत्ताईस। तो क्या हम ये कह सकते हैं साठ में से सत्ताईस चले गए तो तैंतीस बटे सैतालीस, आंसर आ गया ऑप्शन नंबर सी। जोरदार तरीके से वीडियो को लाइक शेयर भी करते जाना, ये आपका काम है। बोला गया है सर एक त्रिकोण है, एक त्रिकोण में बोला गया है सर एक एंगल तो नब्बे डिग्री है, और मान लीजिए मैंने ये मान लेता हूं ए, ये मान लेता हूं सी, तो ये साठ डिग्री है तो ये वाला एंगल हो जाएगा तीस डिग्री। तो बोला क्या जा रहा है भाई, साइन ए, साइन ए मतलब साइन स्क्वायर साठ माइनस कॉस स्क्वायर साठ और टेन स्क्वायर साठ, ये होता है सर तीन बटे चार हो जाएगा, ये हो जाएगा एक बटे चार हो जाएगा और ये हो जाएगा तीन, तो दो बटे चार, एक बटे दो, साढ़े तीन आपका उत्तर है। डी ऑप्शन आपका राइट आंसर आ गया। उम्मीद करता हूं आप फोड़ रहे होंगे बढ़िया तरीके से और जोरदार तरीके से आप सभी के आंसर्स आ रहे होंगे। अगला प्रश्न खूबसूरत सा आपके सामने, जामा पहनाइए, कैसे करते हैं देखते हैं।
कल आपका जो चैप्टर होगा वो होगा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। सबको आना है, सबको तैयार रहना है कल वाले चैप्टर के लिए। तो बोले सर आपने ये जो लिखा है क्वेश्चन, यहां हम जानते हैं कि one plus cot square theta बराबर आपका क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा होता है। तो यहां देख रहा हूं मैं कि cosec square minus cot square, ये तो वन हो गया, और ये देखो कॉट थीटा टेन थीटा ये भी वन हो गया, तो आंसर आपका निकल कर आएगा तीन, ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन करिएगा, कम ऑन गाइस, जोरदार तरीके से। अब sine square A plus cos square A, मैं कहता हूं ये देने की जरूरत ही क्या थी इसको, sine square A plus cos square A always one होता है। ये आया हुए क्वेश्चन है सारे रेलवेज में आपके। अगला प्रश्न ये लीजिए और फोड़िए। अब पावर आ गई, मान निकालना है, देखते हैं कैसे करते हो। ये बढ़िया है, लगाओ दिमाग। अगर आप चाहते हो सर इसको सॉल्व करना, तो मैं कहता हूं यार ए की वैल्यू आप जीरो मान लो। अगर ए की वैल्यू जीरो मानते हो तो ये भी जीरो, ये वन माइनस वन। अगर ए की वैल्यू आप नब्बे मानते हो तो ये भी आपका वही रह जाएगा जीरो वन, मतलब ये आंसर कुल मिलाकर जीरो आना चाहिए। अब यहां देखिए आप कि कोई ऐसी वैल्यू है, ये भी जीरो दे देगा आपको, ये वन दे देगा आंसर, ये वन दे देगा और ये जीरो दे देगा। फंस गए कहां पर? हमें पता है कि सर आंसर होगा ए और डी में से, ये तो कंफर्म हो चुका है कि आंसर जो होगा वो तो या तो ए में से होगा या डी में से होगा। अब चेक करने के लिए आपको मैं दोबारा तरीका बता देता हूं कि नब्बे और जीरो में फंस गए ना आप ए और डी में, तो दूसरा तरीका क्या है सर, आप ऐसा रखो पैंतालीस रख लो। हाँ पैंतालीस से आप पता लग जाएगा आपको। तो पैंतालीस रखते ही एक बटे रूट दो की पावर तीन, एक बटे रूट दो का स्क्वायर, एक बटे आठ प्लस एक बटे आठ माइनस का वन। तो सिंपल सी बात है, जीरो नहीं हो सकता, आंसर होगा ए ऑप्शन। सबसे अच्छा तरीका है, ये ध्यान रखना। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, करके बताइए। अरे कुछ हार्ड नहीं आएगा, तुम बस मेरे क्लासेस को रेगुलर फॉलो करो, मैं जामा पहनवा दूंगा तुम्हारा, सही बता रहा हूं मैं, तुम विश्वास ही करो बस। यहां पर आप कॉमन ले लोगे तो रूट टू प्लस वन और कॉस एक्स, तो आप ये कह सकते हैं one upon root two plus one, और ये हो गया कॉट एक्स। अब परिमेयकरण कर देना इसका, तो रूट टू माइनस वन हो जाएगा और ये कॉट एक्स की वैल्यू हो जाएगी बस। Option number A, cot x की वैल्यू आ गई ऑप्शन नंबर ए। खींच दिया मीटर। अगला क्वेश्चन करिए, बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस हैं और यही सब रिपीट होने वाले हैं। अब देखता हूं कौन आंसर निकाल के दिखाता है। वीडियो को लाइक शेयर करते जाइए दबाकर। जैसा कि आप इनवर्स trigonometry फंक्शन के बारे में जानते होंगे कि सर अगर x बराबर cos इनवर्स cos 4 है तो आप मुझे बताइए x बराबर क्या हो जाएगा। x आपका एक रेडियन वैल्यू होगा जो कि क्या हो जाएगा, हमेशा टू पाई में से चलता है, ये मुझे पता है, माइनस फोर। और अगर y की बात करोगे तो साइन इनवर्स साइन थ्री है तो ये हमेशा पाई में से चलता है, पाई माइनस थ्री। ऐसा क्यों? क्योंकि आप ये जानते हैं कि जब इस क्वाड्रेंट की बात करेंगे आप तो x कहां मिलेगा, टू पाई माइनस थीटा, यही कॉस थीटा होता है, और 180 को पाई बोलते हैं माइनस थीटा, ये आपका साइन थीटा होता है। वो टू पाई माइनस थीटा में आता है और वो 180 माइनस थीटा में चलता है। तो हमने ये टू पाई माइनस फोर और पाई माइनस थ्री एक्स और वाई की वैल्यू लिख दी है। अब आपसे बोला जा रहा है सर टेन एक्स वाई का बताइए, तो मैं कहता हूं टेन एक्स प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा, you can put the value and x and y, tan two pi minus का फोर प्लस पाई माइनस का थ्री, टेन ये हो गया सर थ्री पाई माइनस का सेवन, ये हो गया थ्री पाई माइनस का सेवन। और यहां से मुझे ये पता लग रहा है कि यहां पर जो टेन की वैल्यू होगी टेन माइनस टेन सेवन हो जाएगी। आई बात समझ में? क्योंकि यही कॉन्सेप्ट है कि जब टेन चक्कर लगाएगा तो थ्री पाई, आप जब फोर को ले रहे हो two pi minus four, sine को ले रहे हो पाई माइनस थ्री, तो थ्री पाई का तो कोई लॉजिक नहीं है, क्योंकि अगर आप थ्री पाई देख रहे हो तो 270 या मैं कह सकता हूं सॉरी 540 उस तरह से बन रहा है। तो आप देखोगे 360, 180, 540 यहां बन रहा है, तो इसलिए नेगेटिव में आएगा माइनस टेन सेवन। काफी बढ़िया क्वेश्चन है, अपने आप में एक अच्छा क्वेश्चन ये बनता है, पेपर में जरूर पूछा जाएगा दोबारा से आपसे। अच्छा क्वेश्चन है, इसको स्टार बना लेना, ठीक है। अगला प्रश्न बनाएंगे आप, देखते हैं कौन जामा पहनाता है। वीडियो को लाइक शेयर दबाकर करते जाइए। हाँ, सर आपने ही सिखाया था कल, मैंने जब फॉर्मूला रिवीजन कराया तो टेन एट किसके साथ जाएगा, एटी टू के साथ में, तो टेन बाईस किसके साथ जाएगा, अड़सठ के साथ में, तो टेन कॉट तीस की कॉट साठ की वैल्यू कितनी है, वन बाई रूट थ्री। क्योंकि आपको रूल पता है कि अगर tan theta one into tan theta two बराबर अगर मैं वन कर रहा हूं, ये तभी संभव है जब theta one plus theta two आपका नाइंटी डिग्री होगा। तो आठ बयासी के साथ, बाईस अड़सठ के साथ और कॉट साठ की वैल्यू मुझे पता है, तो आंसर होगा one by root three, option number D के साथ आप चले जाएंगे। अच्छा लग रहा है, खींचकर लाइक शेयर दबाकर करें और मजा आ जाएगा। हर एक क्वेश्चन कीमती है, हर एक क्वेश्चन जरूरी है। ये लीजिए क्या आंसर आएगा, आप डायरेक्ट देख के ही बना सकते हो, समय आपको लगेगा ही नहीं, आप देखते ही इन प्रश्नों को कर सकते हो पेपर में। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर साइन ए और साइन स्क्वायर ए की बात कर रहे हो तो कॉस की पावर फोर ए और कॉस स्क्वायर ए भी सेम ही रहता है, लेकिन प्रूफ भी कर लेते हैं। तो साइन ए बराबर one minus sine square A, तो साइन ए की वैल्यू हो गई कॉस स्क्वायर ए, तो कॉस स्क्वायर ए की जगह तो मैं साइन स्क्वायर साइन रख देता हूं और कॉस की पावर फोर की जगह मैं साइन स्क्वायर रख देता हूं। इसकी वैल्यू तो वही है जो अभी दे रखी है, गिवन वैल्यू के बराबर ही आ गया। अच्छा लग रहा है भाई, बहुत अच्छा फोड़ रहे हो, करते जाओ करते जाओ। अगला प्रश्न बनाओ, चलो कम ऑन। ये अच्छा है, अगर ऐसा क्वेश्चन पेपर में आ जाए तो अच्छे अच्छे बच्चे की सिट्टी पिट्टी गुम होना लाजमी है, क्योंकि आपको ये समझना बहुत जरूरी हो जाता है कि ये चल क्या रहा है सर। तो मैं कहता हूं यार इस वाले पोर्शन को आप नीचे डिवाइड कर दो। अच्छा, यानी कि आप ये कहना चाहते हो m प्लस टू में टू एम प्लस वन का यहां डिवाइड हो जाए और ये साइन थीटा, और इसी प्रकार टू एम प्लस माइनस वन में टू एम प्लस वन का डिवाइड हो जाए कॉस थीटा, और ये बराबर वन के हो जाए। हाँ, तो यहीं से ही तो मेरा दिमाग चला कि भाई ऐसा तो तभी संभव है जब ये साइन स्क्वायर हो जाए और ये कॉस स्क्वायर हो जाए, यानी कि ये जो वैल्यू होगी ये साइन थीटा होगी और ये जो होगी ये कॉस थीटा होगी। अरे हाँ यार ये बात तो ठीक है, यानी कि टेन थीटा अगर आपको निकालना है तो m plus two upon two m plus one हो जाएगा, क्योंकि बस टू एम माइनस वन हो जाएगा, ये तो कट ही जाना डिनोमिनेटर, और ऑप्शन में नहीं है भैया। हम्म, तो टेन थीटा तो निकाल लिया, कोई समस्या तो आनी नहीं चाहिए।
हम्म, टू एम माइनस वन है ना, तो साइन थीटा तो ये है, हम्म, टू एम माइनस वन होगा, ये यहाँ गड़बड़ है, चिन्ह बदल लीजिएगा अब, है ना। सी आंसर आएगा, सी आएगा लेकिन है ना माइनस वन में आएगा, है ना, ध्यान रखना। कैसा लग रहा है क्वेश्चन, अच्छा लग रहा है ना? हाँ अगला करिए, चलिए इसी बात पे, ऐसी भाषा में दे देगा, माइनस आएगा प्लस आएगा, मतलब बुद्धि, मतलब क्या है यार। अब मैं ये कहता हूं सर साइन थीटा निकालना है और ये इसके बराबर है, तो मैं कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा दूं? अरे सच्ची, मैंने कहा और क्या भाई, तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो से फायदा हो गया मेरा, क्योंकि एक तरफ तो मैंने ये कर दिया लेकिन इसको फ्रैक्शन में बदलना भी बाकी है। तो आ, 80 होता तो 160, 80 नहीं है तो एक सौ अट्ठावन, एक सौ अट्ठावन और एक, एक सौ उनसठ और पचास, दो सौ दस, दो सौ नौ, two zero nine upon seventy nine. तो ये कहता है सर सेवेंटी नाइन को इसमें जोड़ो और टू जीरो नाइन में से सेवेंटी नाइन घटाओ, यही कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो का कहना है। यहां आप देख रहे हो तो साइन ये रहा, कॉस ऊपर, तो ये वन अपॉन साइन ही आ जाएगा। ठीक है, यही निकालना भी है। जोड़ेंगे नौ और नौ अठारह, सात दो सौ अठहत्तर, जीरो और तेरह। साइन थीटा निकालोगे तो भैया पैंसठ बटे दो एकम दो, दो तिया छह और दो नाम अठारह, एक सौ उनतालीस। बैठा नहीं भाई जुगाड़ है। अब तुम्हारा सही आ रहा है, अब तुम नाटक करोगे, मुझे चिढ़ाओगे तुम, अब हमारा तो सही आ गया सर। वैसे मैंने सही किया है, two zero nine upon seventy nine. हाँ गड़बड़ कहाँ हो गई, टू एटी एट होगा ना, गड़बड़ तो आपने ही करी है खुद ने, क्योंकि वो टू एटी एट होगा। आंसर तो ठीक है, ए ऑप्शन। अगला करिए, आराम से करना, अच्छे से, क्या आंसर आता है देखते हैं। वीडियो को लाइक शेयर करते रहिए, जोरदार। सोना वोना नहीं है भाई, कई सारे बच्चे तो मस्ती मारने लग गए, चलो अब पेपर वेपर हो जाएगा, क्या है, छुट्टी मनाते हैं बढ़िया।
तो उन बच्चों की पार नहीं पड़ने वाली है, पार उन्हीं की पड़ेगी जो बच्चा पढ़कर जाएगा। One upon one one by root two plus one plus one by root two upon one. Common sense तरीके से सॉल्व करना, root two upon one root two plus one, root two plus one upon root two. आप इसको सॉल्व करेंगे तो रूट टू का स्क्वायर और रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर, और ये आ रहा है root two root two plus one. Solve करने के पश्चात दो तीन प्लस टू रूट टू, तो ये हो गया sir five plus two root two upon two plus root two. ये आ रहा है भाई मेरा, तो सही जा रहा हूं क्या मैं? एक बार मुझे सलाह दे दो। बोले सर यहां तक तो आप ठीक गए हो, लेकिन ये क्वेश्चन कह रहा है कि अभी रुकना नहीं है, अभी थमना नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं trigonometry के बहाने तुमसे देख रहा हूं कि तुम्हें परिमेयकरण करना आता भी या नहीं आता है। तो मैंने देखा भाई देखो पांच से गुणा करोगे तो पांच दूनी दस, माइनस का पांच रूट दो, और ये हो गया सर चार रूट दो माइनस का चार अपॉन चार में से दो गया तो छह। तो अल्टीमेटली आ रहा है छह प्लस माइनस का रूट दो, छह माइनस का रूट दो, छह माइनस का रूट दो बटे छह, ये आ रहा भाई मेरा तो। बाकी तुम्हारी क्या कहानी? अरे यार छह कहां से आ गया, दो ही तो आएगा नीचे। वही मैं कहूं ज्यादा होशियार नहीं बनना है सर। तो तीन minus one by root two या root two by two, option number C. Amazing question है, लगा लगा बिल्कुल बच्चा सा, लेकिन देखो कितना कुछ दे दिया इसमें। हाँ आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ऐसे थोड़ी है कि ये लो आंसर ये लो आंसर आ गया। करो क्या करोगे, वैल्यू तो पुट करनी नहीं है इसमें, और क्या है, है ना? कुछ चला रहे होंगे दिमाग अपना। ये अच्छा क्वेश्चन है कि सर अल्फा बराबर 45 है तो सभी छह त्रिकोणमितीय अनुपातों के मानों का योग कितना होगा। यानी कि छोड़ना नहीं है सर, यानी कि अगर 45 है तो साइन 45 होता है एक बटे रूट दो, उसी के साथ साथ कॉस 45 भी यही होता है, कॉट और टेन भी एक एक होता है, बाकी रूट टू रूट टू होता है। सबको जोड़ना ये कहना चाह रहा है। तो सर टू बाई रूट टू तो रूट टू प्लस टू और टू रूट टू, तो three root two plus two, बी ऑप्शन। नेक्स्ट करिए, इस आकृति में कॉस थीटा का मान बता दो, देखता हूं कौन निकालता है। और बढ़िया तरीके से लाइक शेयर करते जाइए क्योंकि शानदार चीजें आप सीख रहे हो, इन चीजों का कोई तोड़ नहीं है। आपको मैं पहले भी बोल चुका हूं। तो बोला गया सर ये पांच बारह तेरह हो जाएगा क्योंकि ट्रिपलेट है, लेकिन ध्यान रहे थीटा ये रहा, तो थीटा ये है तो आधार ये हो गया, कर्ण ये हो गया और लंब ये हो गया। तो यहां बच्चा गलती करता है। तो कॉस थीटा निकालना है, लाल बटे आधार बटे कर्ण, पांच बटे तेरह, ये है कॉस थीटा, ए ऑप्शन। उड़ा जाओ उड़ाए जाओ, करिए। चलिए अब आएगा मजा। Cot minus eleven pi by six का मान क्या होगा? हाँ, तुमसे लाइक का बटन नहीं खिंच रहा होगा ना, बड़ी तकलीफ है बेचारों के। सर ऐसा क्वेश्चन तो होता ही नहीं है। अरे कैसे नहीं होगा, आज के बाद छूटेगा ही नहीं तुमसे लोग। तो मैंने कहा भाई देखो कॉट है माइनस ग्यारह है, पाई की वैल्यू एक सौ अस्सी बटे छह, तो छह का करेंगे आप कितनी बार जाए तीस बार, तो ये कितना आ गया सर कॉट माइनस का तीन सौ तीस डिग्री। अगर मैं कॉट माइनस का 330 की बात करूं तो सबसे पहले देखो कि कॉट माइनस थीटा कितना होता है, तो ये निश्चित तौर पर सर माइनस कॉट थीटा ही होता है। और फिर उसके बाद आप हिसाब किताब लगाओ कि कॉट थीटा को आप 360 माइनस तीस भी तो लिख सकते हो, हाँ, तो ये भी माइनस में जाएगा, माइनस माइनस प्लस, और 360 पे कोई चेंज भी नहीं होता, तो कॉट 30 की वैल्यू हो गई कितनी, रूट थ्री, वो भी प्लस में, वो भी प्लस में आएगा रूट थ्री। ठीक है, अगला करिए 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 करिए, कम ऑन आइएगा। तो टेन स्क्वायर तीस, तो ये कितना हो गया सर, टेन स्क्वायर साठ का मान है तो ये हो गया तीन माइनस का दो, और कॉस तीस की वैल्यू कितनी हो गई, root three by two by root three यानी कि चार बटे तीन।
इसी प्रकार तीन, साइन स्क्वायर पैंतालीस की वैल्यू हो जाएगी कितनी, one by two. Sine square पैंतालीस है, साइन नब्बे की वैल्यू हो गई वन, कॉस साठ की वैल्यू हो गई वन बाई फोर, जीरो की वैल्यू वन। तो सर ये आ रहा है one plus four by three, it means it will become seven by three, right. और थ्री बाई टू यानी कि six by six by four और one by four, seven by four. तो आंसर कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री। तो आपका जिसका भी आंसर फोर बाई थ्री आ रहा है वो सही है, डी ऑप्शन। ठीक है, चलिए अच्छा लग रहा है भाई, खींच के लाइक शेयर करते रहिए और गलती से गलती भी मत करना। हाँ अगला प्रश्न करिए, चलिए कॉसेक 120 का मान कितना होगा? सर ये कैसे करोगे? तो कॉसेक 120 का मान क्या होगा सर? तो मैंने ये देखा कि कॉसेक है और 90 प्लस 30 है मान लो, तो 90 चेंज हो जाता है सेक में, और सेक 30 की वैल्यू कितनी होती है, टू बाई रूट थ्री। अब ये बताओ कौन से क्वाड्रेंट में था? पहले में, और पहले में कॉसेक पॉजिटिव होता है तो पॉजिटिव ही आएगा, तो चेंज होने की कोई चांसेस नहीं है। अगला करेंगे, कम ऑन गाइज। और भाई जिनसे खींचकर लाइक शेयर नहीं हो रहा वो करो, कोशिश करो, हो जाए क्या पता। हाँ तो सर ऐसा क्वेश्चन आपने बताया था क्या? हाँ बताया था ना, जिसमें बोला था मैंने कि ये साइन थीटा है और ये साइन हो जाएगा, गड़बड़ है, हाँ ये बैठा नहीं, ऐसा कर सकते हैं क्या, किसी एक थीटा को मानना पड़ेगा इसमें, है ना, वरना फॉर्मूला बैठेगा नहीं। ऐसा कर ले या फिर साइन पंद्रह हो गया मान लो, वैल्यू तो मेरे को पता है, मैं सोच रहा हूं कोई और जुगाड़ लगा दूं। बोला पिचहत्तर को आप लिख सकते हो क्या, साइन नब्बे माइनस पंद्रह, हाँ ये कर सकते हैं हम, ठीक है, अब क्या हो जाएगा सर? और बाकी वैल्यू पता है मेरे को यार, इतनी माथा फोड़ी क्यों करूंगा मैं, पहली बात तो, लेकिन तुम्हारी वजह से करनी पड़ रही है। और साइन तीस की वैल्यू ये है। अभी मुझे मान लो इसको सॉल्व करना होता तो मैं क्या करता पता है, दो का ऊपर नीचे गुणा करता, तो टू साइन पंद्रह और कॉस पंद्रह, दो का ऊपर नीचे गुणा करता और एक बटे दो साइड में है ही, तो ये कितना हो जाता two sine theta cos theta sine two theta. तो साइन तीस की वैल्यू एक बटे दो नीचे ही है और ये एक बटे दो ये रहा, तो आंसर आता है एक बटे आठ। तो जिसका भी राइट आंसर एक बटे आठ आया है वो बिल्कुल ठीक है। ठीक है, चलिए अगला करिएगा। टेन टू थीटा कॉट के बराबर है, तो रिलेशन क्या है? चलिए हम ये कह सकते हैं क्या कि टेन कॉट के बराबर है, तो two theta plus theta plus six बराबर नब्बे डिग्री है, तो थ्री थीटा बराबर कितना हो जाएगा एट्टी फोर, थीटा बराबर हो गया अट्ठाईस या चौरासी, ट्वेंटी एट। आंसर आ रहा है, ये हुई ना बात। अगला करो, करे चलो बड़े चलो चलो। सर ये क्वेश्चन कैसे होगा? मैंने कहा भाई इसी में ही तो जुगाड़ लगने वाला है सारा। सबसे पहले मुझे बताओ sir sine A plus B क्या होता है? तो sine A cos B plus cos A और साइन बी ये होता है। जैसा कि अब आपके सामने है साइन ए, मैं यूं कहता हूं भाई साहब कि जब ए एंगल यहां है तो ये आपका कर्ण हो गया और ये आपका लंब हो गया, तो 25 में से 4 गया तो कितना 21, ये आधार हो गया। और अगर मैं कॉस बी की बात करता हूं सेम वही कंसेप्ट है, यहाँ ये पांच होगा लेकिन यहाँ ये दो होगा और यहाँ ये रूट इक्कीस हो जाएगा। किसी को कोई दिक्कत है क्या बोलो? हाँ, क्योंकि पच्चीस में से चार गया तो रूट इक्कीस आएगा ही आएगा, इसमें कौन सी दोहराए वाली बात है। तो सर इतनी चीजें करोगे क्या आप? मैंने कहा यार करना तो नहीं चाहता लेकिन क्या करें, मजबूरी है। ऐसे नहीं करो। मैं एक चीज नोटिस कर रहा हूं कि यार यहां साइन ए बराबर कॉस बी है, ऐसा है ना? हाँ यार ये बात तो सही है। तो यहां ये कंसेप्ट लगेगा कि ये कभी बराबर होता है, ये तभी बराबर होता है जब ए प्लस बी नब्बे डिग्री हो। याद आ रहा है? तो इतनी चीजें करने की जरूरत नहीं है, आंसर तो आ जाएगा उससे भी, लेकिन जब आंसर सामने के सामने शॉर्ट तरीके और शॉर्ट मेथड से निकला जा सकता है तो इतना तामझाम क्यों करना। ठीक है डियर, उम्मीद करता हूं क्लियर हो रहा होगा अच्छे तरह से। अगला क्वेश्चन करिए, जामा पहनाइए, कम ऑन गाइस। सर ये कैसे होगा? मैंने कहा भाई देखो ये A square plus B square तो हो जाएगा वन, और ये हो जाएगा sir two sine A cos A, और two sine A cos A से ये कट गया, वन आंसर आया, केवल और केवल वन। अगला sine theta minus cosec theta बराबर रूट टू है, तो ये बताइए, तो क्या इसको अलजेब्रा के माफिक नहीं कर सकते क्या कि sir x minus one by x बराबर आपका रूट टू है, तो क्या आप x cube minus one upon x cube नहीं निकाल पाओगे क्या? तो हाँ, क्या होगा, a cube plus p cube plus three p, है ना। तो ये हो गया sir four four root two p cube plus three p, sorry two root two ही तो होगा, फाइव रूट टू आंसर आ गया, डी ऑप्शन। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे से कर सकते थे। अगला करिए, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, दिमाग लगाओ इसमें।
तो सर ये कैसे करें, x plus one by x बराबर कितना हो गया टू कॉस कॉस थीटा, और x square plus one upon x square कितना हो जाएगा पी स्क्वायर माइनस टू, चार कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का टू, टू कॉमन ले लेने का two cos square theta minus का one, this is equal to two cos two theta. बताया था ना जी, बिल्कुल सर बताया था, और वही आंसर आ गया बी। नेक्स्ट वन, आराम से करना, ये सब क्वेश्चन रिपीट होने वाले हैं आपके पेपर में आएंगे, तो आप क्यों छोड़ रहे हो इनको, आप भी निपटा के चलो सब। Sir cosec 90 plus theta second quadrant में नहीं होगा सर। अच्छा <laughs> 90 प्लस तीस सेकंड क्वाड्रेंट में तो होगा भाई, बिल्कुल ही मतलब क्या ही बोलूं, छोड़ो। Sine square theta plus one plus cos square, तो A square plus B square plus two cos theta, नीचे आ रहा है one plus cos theta into sine theta. देखो ये हो गया वन, तो टू कॉमन ले सकते हो, तो वन प्लस कॉस थीटा, नीचे आ गया one plus cos theta upon sine theta, ये कट गया तो टू अपॉन साइन थीटा बराबर हो जाएगा आंसर, या टू कॉसेक थीटा भी आंसर हो सकता था। यार तुम बढ़िया उड़ा रहे हो हैं, मजा आ रहा है मेरे को कमेंट देखकर, छोड़ तो नहीं रहे हो तुम। वैसे तुम ऐसे ही कहते थे कि trigonometry टफ है, ये है वो है। एक अपरिमेय राशि कौन सी है? अपरिमेय राशि सर वही है, ये तो वन हो जाएगा, ये एक बटे दो है, ये एक है, तो केवल यही बची जिसमें नॉन परफेक्ट है, यानी कि रूट तीन बटे दो है ना, इसलिए अपरिमेय है। अगला करिए, चलिए, छोड़ना नहीं है भैया। और भाई सेशन को लाइक शेयर दबाकर करते जाओ यार, इस चीज में कसर मत रखा करो तुम लोग, क्योंकि पूरी मेहनत कराई जा रही है, पूरे मैथ के फॉर्मूले रिवाइज करा दिए, और और लगातार अब कल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री होगा, बहुत कुछ होने वाला है। सोलह तारीख को महामुकाबला होगा। तो सर ये कैसे करूं मैं, कहां जाऊं मैं, कैसे होगा ये? मैंने कहा भाई देखो ऐसी बात है, सबसे पहले आप देखिए इस टू को कॉमन ले लो अंदर वाले को, तो ये हो गया sir one plus cos four theta, और मेरा ये मानना है कि जब मैं कॉस टू थीटा लगाता हूं तो ये होता है two cos square theta minus का वन, सही बात है ना। तो अगर मैं बोल देता हूं कि कॉस फोर थीटा लगाता हूं तो ये हो जाएगा sir two cos square two theta minus का वन। तो ये आपको पता गया है ये, तो मैं उसकी जगह रख दूं under root two times of two cos square two theta. अरे गजब, ये तो बहुत ही बढ़िया बात हो गई। यानी कि ये हो जाएगा दो cos theta, cos two theta है, और बाहर भी दो है और बाहर वाला अंडर रूट भी है। सिमिलर केस, दो कॉमन और one plus cos two theta, और one plus cos two theta कितना हो जाएगा, वही टू कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये हो गया वही टू कॉस चार कॉस स्क्वायर थीटा, क्योंकि दो तो पहले से ही है। आंसर आएगा two cos theta, C option. अगला करिए बढ़िया तरीके से, what is the minimum value of tan sec square theta. अब सेक का मिनिमम मान क्या होता है? सेक स्क्वायर का मिनिमम मान जो होता है वो वन होता है, तो आंसर हो गया ग्यारह। अगला करेंगे, इसका अधिकतम मान क्या होगा? तो सर इसका अधिकतम और न्यूनतम मान निकालने का तरीका बताया था आपने, under root plus a square plus b square, तो नौ और चार तेरह, प्लस में होगा तेरह, वो भी रूट में, रूट तेरह। अगला, जीरो से नब्बे के बीच में इनमें से कौन सा सही है बताइए। तो सर जीरो से नब्बे के बीच में आप कोई भी चीज ले लो, मैंने ले लिया थीटा बराबर तीस डिग्री ले लिया मान लो। तो जैसे मैं देखता हूं कि कॉस तीस की वैल्यू होती है रूट तीन बटे दो, और क्या ये तीन बटे चार से छोटा है, या फिर हम बोल सकते हैं इक्वल है ना, बड़ा है। अब ले लो, देख लो क्या है। तो रूट तीन बटे दो होता है एक पॉइंट सात तीन दो, जो कि मैं ये देख सकता हूं कि ये बड़ा है भाई, वो ये तो पॉइंट पिचहत्तर ही हो रहा है और ये तो बहुत ज्यादा हो रहा है भाई, मतलब अस्सी से ज्यादा जा रहा है। तो सर इसका मतलब अब ये जो कह रहे हो कि cos theta is greater than cos square theta, yes yes yes, मैं यही कहना चाह रहा हूं, C will be your right answer. ठीक है।